नमस्कार दोस्तों, एस वाई अपडेट में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में आप जानेंगे कि जमीन में अपनी hissedaari kaise check kare. जी हाँ दोस्तों, एक लंबा परिवार होता है तो उसमें किसकी कितनी जमीन है, चाचा ताऊ, लंबा परिवार में आपको बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि हमारी hissedaari कितनी है कि, तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि आपका कितना वर्ग मीटर बना है, कितना वर्ग फीट बना है, आपकी कितने वर्ग एयर बना है या कितने बिस्सी जमीन आपका बचा है। इसी वीडियो में हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे। तो अगर आपने इस वीडियो को देखा नहीं था तो इस वीडियो को पहले आपने कैसे निकालते हैं खतौनी, उस वीडियो को आप लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया उसको आप देख लीजिएगा। तो खतौनी निकालने के लिए सबसे पहले आपको यूपी भूलेख पे जाना है, आपको गूगल पे टाइप करना है यूपी भूलेख डॉट कॉम। वहाँ पर टाइप करने के बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको जनपद सेलेक्ट करना है, जनपद सेलेक्ट करने के बाद आपको ग्राम सभा सेलेक्ट करना है, ग्राम सभा सेलेक्ट करने के बाद आपको जो उसमें कैप्चा कोड आता है कैप्चा कोड डालना है, कैप्चा कोड डालने के बाद आपको वहाँ पर जो खतौनी संख्या है खतौनी संख्या डालना है, खतौनी संख्या डालने के बाद आप नाम से भी जांच कर सकते हैं, खसरा संख्या से भी जांच कर सकते हैं। तो उसके डालने के बाद आपको डाउनलोड हो जाएगा खतौनी। खतौनी कैसा डाउनलोड होगा आपके सामने दिख रहा होगा। तो इस तरह से खतौनी डाउनलोड होगा। मैं उदाहरण के तौर पर एक खतौनी यहाँ पर डाउनलोड करके आपको दिखा रहा हूँ। तो इसी पर आप मेन मुद्दे की बात करेंगे कि ज़मीन में अपनी hissedaari kaise check kare, और चेक करेंगे जब आपके पास खतौनी डाउनलोड हो जाएगा तो, या खतौनी आपके पास रहेगा तो। तो जैसा कि आप वंश वृक्ष, इसमें एक वंश, इसे बोला जाता है वंश वृक्ष। वंश वृक्ष क्या होता है, जैसे रामू शिवनाथ, सागर शिवनाथ, सुदामा शिवनाथ, सुखदेवी शिवनाथ, धर्मेंद्र श्यामू। तो अब इसमें क्या है कि रामू जो है शिवनाथ के पुत्र हैं, सागर जो है शिवनाथ के पुत्र हैं, सुदामा क्या है शिवनाथ के पुत्र हैं, सुखदेई क्या है सुखदेई शिवनाथ, या मुंह, मुंह लिखा है, मुंह का इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, मुंह का मतलब होता है मूसामात यानी विधवा। अगर इन, इनके पति मर गए तो इनकी जो नाम खतौनी है इनके नाम पर जमीन जो चढ़ गई है। अब देखिए यहाँ पे धर्मेंद्र बारह वर्ष और वीरेंद्र चार वर्ष, या वीरेंद्र चार वर्ष धर्मेंद्र जो है चार वर्ष क्यों दिखाया गया, और यहाँ पे आगे लिखा है ना, ना यानी नाबालिग। तो इस तरह से अब जो श्यामू है, श्यामू का भी, श्यामू एक्सपायर हो गए तो उनकी जो पत्नी है वह लालती देवी है, तो लालती देवी संरक्षण में है, संरक्षण में लालती देवी है। इस तरीके से आप तो यह वंश, वंश वृक्ष समझ लिए। अब यह क्या है, यह खसरा संख्या, यह है क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल में अब इसी तरीके से आप पहले तो आपको देखना है कि यहाँ पर कोई जमीन जो है बिकी तो नहीं है, किसी ने किसी को बेचा तो नहीं। उसके बाद जो बचेगी जमीन आप उसमें आप hissedaari देखिए। तो hissedaari देखने के लिए आपको सबसे पहले यह इसमें देख लीजिए साफ साफ कि शिवनाथ के hissedaari एक बनेगी, एक, एक सागर का बनेगा, एक सुदामा का बनेगा, एक सुखदेई का बनेगा। तो जो रामू है और जो श्यामू है, इसमें एक श्यामू का, श्यामू का hissedaari बनेगा। तो श्यामू के दो लड़के हैं तो इसमें दो लोगों की hissedaari बनेगी। क्यों? क्योंकि इनके चार, चार लड़के और एक जो है माता है। तो इसमें पांच लोगों की hissedaari में ये दोनों जमीन बटेगी। तो ये पांच लोगों की hissedaari में यह जमीन बटेगी। तो जितनी एरिया है इस एरिया को हम पहले कैलकुलेट करेंगे यह कितने स्क्वायर फीट एरिया है या कितने वर्ग मीटर है या कितने बिस्सा जमीन है, उसको पांच भागों में हम बांट देंगे। पांचों भागों में बांटने के बाद जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर धर्मेंद्र और वीरेंद्र श्यामू के लड़के हैं, तो श्यामू के लड़के धर्मेंद्र वीरेंद्र, तो इनको दो भागों में बांट दिया जाएगा। मान लीजिए अब इस इसको दो भागों में बांट दिया जाएगा, सॉरी दो भागों में नहीं, और इसमें लालती भी है, लालती इनकी माता है, तो इस जमीन को तीन भागों में जो बांट दिया जाएगा, क्योंकि संरक्षण में लालती है, लालती को यहाँ श्यामू श्यामू की पत्नी है। तो इस तरीके से आपको hissedaari में और क्या देखना है, तो किसके भाग में कितना क्षेत्रफल आता है उसको आप देखें। तो इसको डिटेल के लिए आप समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है आपको मैंने बताया था कि यह क्षेत्रफल है, तो क्षेत्रफल में क्या कैलकुलेट करना है इसको देखिए आप। तो पहले आप ये समझिए कि पैमाना जो होता है बहुत से बिस्सा, हेक्टेयर, इसमें जो सरकारी मानक होता है, सरकारी मानक में क्या माना जाता है, हेक्टेयर, एकड़, एयर, वर्ग फीट, वर्ग इंच, वर्ग मीटर और वर्ग गज। इसमें hissedaari चेक की जाती है कि किस तरीके से आपको देखना है। तो अब इसमें देखिए भारत में जो है बिस्वा सबसे ज़्यादा प्रचलित है और ग्राम के स्थानीय रूप में उपयोग किया जाता है। तो बिस्वा में एक बीघा में बीस बिस्सा माना जाता है और एक पक्के बीघे के बराबर बीस बिस्सा होता है। तो दूसरी चीज आपको क्या समझना है, तो एक हेक्टेयर में 7.99 बिस्सा होता है और एक एकड़ में जो है बत्तीस दशमलव टू सिक्स बिस्सा होता है और एक बिस्सा में जीरो दशमलव जीरो बारह छप्पन, देखना कोई बाहर है क्या, एक बिस्सा में जीरो दशमलव जीरो बारह छप्पन हेक्टेयर होता है और एक बिस्सा में जो है तेरह सौ पैंसठ वर्ग फीट होता है, एक वर्ग मीटर में दस दशमलव सात छः वर्ग फीट होता है और एक बिस्सा में एक सौ छब्बीस वर्ग मीटर होता है। इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं hissedaari. hissedaari में आपको क्या देखना, कुछ अलग और पैमाने हैं, कुछ अलग पैमाने में जैसे एक फीट में वन दशमलव वन दशमलव फाइव वन फाइव यह जो है कड़ी है और छाछठ फीट में आपको एक जरीब माना जाता है, दस कड़ी में आपको छः दशमलव छः फीट माना जाता है, एक लाठा बराबर दस कड़ी होता है और एक लाठा में छः दशमलव छः फीट होता है, एक डिसमिल में चालीस दशमलव छियालीस वर्ग मीटर होता है। इसी के तरह से लाठा जो है यह पुरानी प्रक्रिया में मापा जाता। तो अब इसमें मेन मुद्दे की बात करेंगे, आपको hissedaari किस तरीके से चेक करनी है। तो hissedaari में आपको क्या करना है कि मान लीजिए इनकी जमीन है जीरो दशमलव फोर फाइव एट जीरो, तो इसमें आपको भाग देना पड़ेगा जीरो दशमलव जीरो बारह छप्पन। ये क्या है, जीरो दशमलव जीरो बारह छप्पन एक बिस्सा का मानक होता है। एक बिस्सा के मानक में आपको क्या करना है, अगर आपको डिवाइड करेंगे तो यहाँ से छत्तीस दशमलव फोर सिक्स बिस्सा आएगा। तो यहाँ पर अगर छत्तीस दशमलव फोर सिक्स बिस्सा, जैसा कि आप जानते हैं एक बिस्से में तेरह सौ पैंसठ स्क्वायर फीट होता है, तो एक सौ पैंसठ स्क्वायर फीट को अगर वर्ग फीट में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करने के बाद आपको यह कैलकुलेशन मिलेगा। आप कैलकुलेशन अपने से कर सकते हैं कि यह सही है कि गलत है, यह बिल्कुल सही है। अब उसके बाद आपको अगर इसको वर्ग फीट को वर्ग मीटर में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पर जैसा कि आपको मैंने बताया था कि एक मीटर में दस दशमलव सात छः वर्ग फीट होता है। तो यहाँ पर आपको वर्ग मीटर में कन्वर्ट करना है तो ये जो स्क्वायर फीट में है इसको वर्ग मीटर से आपको भाग देना है। भाग देने के बाद आपको छियालीस दशमलव अड़तीस वर्ग मीटर एरिया आएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, वर्ग गज में आपको कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होता है कि नौ से आपको भाग देना पड़ता है। इसमें आपको वर्ग गज में कन्वर्ट करना है तो नौ से भाग देना है, वर्ग मीटर में कन्वर्ट करना है तो दस दशमलव सात छः से भाग देना है। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं कि आपका क्षेत्रफल क्या है। तो आपको और डिटेल के बारे में मैं आपको बताऊंगा, आप किसी भी ज़मीन का किस तरीके से क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं तो आप निकाल सकते हैं। लेकिन मेन आपको मेन चीज़ एक समझ लीजिएगा, एक मीटर में दस दशमलव सात छः वर्ग फीट होता है, एक गज में नौ वर, नौ वर्ग फीट होता है, और एक फीट को आपको अगर जब एक बिस्से में जो है तेरह सौ पैंसठ स्क्वायर फीट होता है, इस तरीके से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। एक भी अब अगर आप कहेंगे कि यह कितने बिस्सा है, तो कोई भी खतौनी अगर आप निकालते हैं उसको बिस्सा में कन्वर्ट कन्वर्ट करने के लिए उसमें भाग दे दीजिए जीरो दशमलव जीरो बारह छप्पन। अगर आप इससे भाग दे देंगे तो आपका जो है बिस्सा निकल जाएगा। और बिस्से में जितने वंश वृक्ष हैं, वंश वृक्ष इन the sense कि जितने हिस्सेदार बनते हैं उनको आप उनसे कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं कि किसकी कितने hissedaari बनी है। और कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट में दे सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।